हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हैं आप सभी बच्चे? I hope सभी बच्चे काफी अच्छे होंगे। My dear students, मैं विनोद कुमार सर आप सभी बच्चों का PhysicsOnYourTips पर एक बार फिर से स्वागत करता हूं। बच्चों, आज वो दिन आ ही गया जिस सरप्राइज के लिए मैंने काफी दिनों से आपको सस्पेंस में रखा हुआ था। काफी दिनों से आप इस सरप्राइज का वेट कर रहे थे बच्चा पार्टी। तो अब आइए देखते हैं जरा इस सरप्राइज में है क्या। असल में अगर मैं बताऊं तो हमारा जो एग्जाम होता है फिजिक्स का वो 100 मार्क्स का होता है। अभी तो टर्म 1 टर्म 2 का सिस्टम है, लाइक 35 35 then 30, लेकिन वो थियरी वाले जो मार्क्स होते हैं ना, उस पे तो हर एक टीचर फोकस करता है, हम भी सबसे ज्यादा फोकस कर रहे हैं। लेकिन ये 30 मार्क्स, इस पे फोकस करना भूल जाते हैं लोग, सोचते हैं स्कूल में तो करवा ही दिया होगा, लेकिन स्कूल में हमें पता है कि ऐसा कुछ होता नहीं है। बच्चा पार्टी, अब आपकी वो मुसीबत, अब आपकी वो प्रॉब्लम दूर हो गई है। अब होगी फिजिक्स और ज्यादा आसान, अब हम पढ़ रहे होंगे फिजिक्स को और ज्यादा फील के साथ। You know why? क्योंकि आपको ये जो सेटअप दिखाई दे रहा है, आज मैं आपको इन सभी इंस्ट्रूमेंट से रूबरू कराने वाला हूं। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके कितने एक्सपेरिमेंट्स हैं और उन एक्सपेरिमेंट्स के लिए आपको क्या-क्या एपरेटस की जरूरत पड़ सकती है। बच्चा पार्टी, जनरली क्या होता है ना, वीडियोस में हम देखते हैं एक्सपेरिमेंट वो करते हैं, सब ऑलरेडी कनेक्टेड होता है, उसके बाद देखा जाता है। यहां ऐसा नहीं होगा। आप घर बैठे-बैठे ये फील कर रहे होगे कि एक्सपेरिमेंट तो असल में आप ही कर रहे हैं, क्योंकि यहां पर मैं आपको एक छोटी सी छोटी वायर काटने से लेकर उसको कनेक्ट करने से लेकर उसके बारे में सब चीज बता रहा हूंगा। ये वायर होती किस लिए है, ये वायर है क्या, इस वायर को यूज कैसे करना है, इस वायर को काटना किस चीज से है और इस वायर को लगाना किस चीज से है, with proper guidance. And I hope ये आपको काफी अच्छा लगने वाला है। गाइस, अगर ये आपको अच्छा लगता है तो आपको कुछ नहीं करना, आपको अपने सभी फ्रेंड्स के साथ ये वीडियोस शेयर करनी है सो that ज्यादा से ज्यादा लोगों की ये हेल्प हो सके। फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियोस है, इसका कोई आपको पेमेंट नहीं करना है, कुछ नहीं करना है। इसी चैनल पर वीडियोस रिलीज हो रही होगी और मैं ये आपसे प्रॉमिस करता हूं कि प्रैक्टिकल्स के जो 30 मार्क्स है वो 30 ऑन 30 तो लेकर आएंगे ही। थियरी के लिए हम फोकस पूरा कर रहे हैं, बस अब तो 100 ऑन 100 हमसे कोई लेके जा नहीं सकता है। उस 100 ऑन 100 के लिए अब काम करना है तो लग जाओ, दबा के काम करते हैं। थियरी साथ में चल रही है, उसको वैसी चलने दो। ये प्रैक्टिकल्स की जो कहानी है, ये जो एक्सपेरिमेंट्स की कहानी है, अब फिजिक्स को थोड़ा फील कर लो। जो टॉपिक्स आपने आज तक थियरी में पढ़े थे, अब आप उनको यहां पर परफॉर्म करके देख लो, मजे आ रहे होंगे। तो ये जो एक एक्सपेरिमेंट की लिस्ट है आप लोगों के सामने, ये आपको दिखाई दे रही होगी। इनमें से जो हमारा पहला एक्सपेरिमेंट है वो ये है। दो एक्सपेरिमेंट्स आपके व्हीटस्टोन ब्रिज के बिहाफ पे है। पहले एक तो आपको वायर का रेजिस्टेंस निकालना है, रेजिस्टेंस पर यूनिट लेंथ, और उसका फिर वी और आई का ग्राफ बनाना है। और दूसरा एक्सपेरिमेंट मीटर ब्रिज की हेल्प से आपको वायर का रेजिस्टेंस निकालना है। आइए, जो पहला एक्सपेरिमेंट है to find the resistance per centimetre of a wire and draw the potential and current graph, उसके हेल्प से हम, क्योंकि V बराबर I R होता है, ठीक है ना। इसके लिए हमें क्या क्या अपरेटस की रिक्वायरमेंट है, अगर आप ध्यान से देख पा रहे होंगे तो ये है आपका एमीटर, हमें एमीटर की रिक्वायरमेंट पड़ेगी एक तो। उसके बाद ये है आप लोगों का वोल्टमीटर, हमें वोल्टमीटर की रिक्वायरमेंट होती है इसमें। ये है आप लोगों का रियोस्टैट, रियोस्टैट ये सब क्या होता है इसके बारे में तो डिटेल्ड आप लोग मेरे साथ पढ़ोगे ही पढ़ोगे, बट अभी क्या है ना, आपको सिर्फ एपरेटस दिखा दूं, उनकी क्वालिटी दिखा दूं, सो that आपको ये ना लगे कि अच्छा मतलब सिर्फ सर बोल रहे हैं, होगा कुछ नहीं, right. So this is your resistance wire, got it guys. ये होता है वन वे की, ठीक है ना, ये वन वे की होता है। और उसके बाद ये होती है कनेक्टिंग वायर्स। ये सब कैसे काम करते हैं, कैसे कनेक्ट करता है, ये सब पता चलेगा आपको। ये है आपका सैंड पेपर, ये कनेक्टिंग वायर्स को हम इससे काटते हैं। ये है आप सभी बच्चों का बेटा मीटर स्केल, ठीक है ना। और एक बहुत ही ज्यादा जरूरी चीज इन सब में जिसकी बहुत ज्यादा जरूरत है आप लोगों का, ये बैटरी एलिमिनेटर। नाम से समझ में आ रहा होगा, एलिमिनेटर मतलब ये बैटरी की रिप्लेसमेंट है। बैटरी जो सेल्स आपको चाहिए होती है, जो आप सीरीज में लगाते हैं, ये उनकी एक हिसाब से रिप्लेसमेंट है। ये सारा सामान जो हमें चाहिए था फर्स्ट एक्सपेरिमेंट के लिए वो मैं आपको बता चुका हूं। आइए बढ़ते हैं अपने सेकंड एक्सपेरिमेंट की तरफ। सो बच्चों, दूसरे एक्सपेरिमेंट का सामान भी हमारे सामने आ चुका है और दूसरा एक्सपेरिमेंट है to find the resistance of a given wire using metre bridge and find the resistivity of its material. उसके बाद पहले रेजिस्टेंस बताओगे, फिर उसके बाद आपका रेजिस्टिविटी। ये सब कैसे परफॉर्म होगा वो तो एक डिटेल्ड वीडियोस आ रही होगी, अभी तो आपको सिर्फ एपरेटस जानना है इसमें क्या-क्या यूज होगा। गैल्वेनोमीटर से आप फर्स्ट एक्सपेरिमेंट में रूबरू हो ही चुके हैं, रियोस्टैट से भी आप रूबरू हो चुके हैं, तो रियोस्टैट भी चाहिए होगा अपने को। उसके बाद रेजिस्टेंस वायर भी चाहिए, उसके बाद आपका जो पहले में चाहिए था वो सब चाहिए, एक्स्ट्रा क्या है वो बताऊंगा आपको। तो ये वन वे की भी चाहिए आपको, कनेक्टिंग वायर्स एज यूजुअल, यहां से आपका सैंड पेपर ये भी चाहिए, ओके। मीटर स्केल भी चाहिए होगा, वैसे मीटर स्केल इसमें दिया भी है बट फिर भी। रेजिस्टेंस बॉक्स ये एक एक्स्ट्रा है जो चाहिए अपने को, ठीक है ना, हाई रेजिस्टेंस बॉक्स चाहिए होता है। यहां से बैटरी एलिमिनेटर तो चाहिए ही होता है, है ना बच्चों, बैटरी एलिमिनेटर तो चाहिए ही होता है। जो मेन चीज है जो आप लोगों को बेसिकली हम सिर्फ डायग्राम बनवाते थे, ठीक है ना, हम ऐसा डायग्राम बनवाते थे आप लोगों को, ये बेसिकली अगर हम देखा जाए हम ऐसा डायग्राम बनवाते थे, लाइक ऐसा, ये ऐसा और फिर ये ऐसा। बट अब आप लोगों को प्रॉपर, जैसे ये जॉकी है कैसे काम करेगा, कहां कनेक्शन होंगे, कैसे कैसे कनेक्शन होंगे, अब ये सब आप प्रॉपर मेरे साथ फील कर रहे होंगे गाइस। सो I hope ये हो गया आपका दूसरा एक्सपेरिमेंट का सामान। तो चलिए बच्चों बढ़ते हैं अपने एक्सपेरिमेंट नंबर थ्री पर। तो बच्चों हमारे थर्ड एक्सपेरिमेंट, यानी कि आपने पोटेंशियोमीटर पढ़ा ही है। अब पोटेंशियोमीटर में बेसिकली दो एक्सपेरिमेंट है, क्योंकि उसके दो ही एप्लीकेशंस है। एक तो दो प्राइमरी सेल्स का ईएमएफ कंपेयर करना और दूसरा एक सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस निकालना। So this is the third experiment जिसमें हमें दो सेल्स की जरूरत पड़ेगी और हम उनका ईएमएफ कंपेयर कर रहे होंगे। बच्चा पार्टी, इसमें हमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट है वो आप देखिए। इसमें हमें एक तो एमीटर की रिक्वायरमेंट है जो अभी आप दो एक्सपेरिमेंट में ऑलरेडी देख चुके हैं। एक गैल्वेनोमीटर की रिक्वायरमेंट है, ये सब आपको डिटेल में बताऊंगा मैं। एक वोल्टमीटर, इसके बाद जो हम ऑलरेडी देख चुके हैं पहले, लाइक रेजिस्टेंस बॉक्स, ठीक है ना, यहां पर आपको basically sand paper, again your meter scale, ये सब तो सेम है, ठीक है ना। और क्या क्या सेम है, रेजिस्टेंस वायर भी सेम है, वन वे की भी सेम है। बच्चों अभी मैं नीचे सामान देख रहा था तो टू वे की कहीं हमारी इधर उधर हो गई है, तो जो टू वे की है हमारी वो मैं आपको दिखा दूंगा। ये कनेक्टिंग वायर्स है, ठीक है, वो दिखा दूंगा कैसे दिखती है। ये आपका रियोस्टैट है, ठीक है ना, ये सब चाहिए था। ये आपका बैटरी एलिमिनेटर है, अब बात आएगी इसके मेन तीन चीजों की। ये है आपका एक सेल और ये इसके इलेक्ट्रोड्स रखे हुए हैं। हम बनाएंगे कैसे सेल बनाएंगे, जैसे डेनियल सेल और लेक्लांचे सेल हो गया, ये भी आपका एक सेल बन जाएगा, इसमें सोल्यूशन डल रहा होगा। और अब फाइनली बात आएगी पोटेंशियोमीटर की। तो ये रहा बच्चों आप लोगों का पोटेंशियोमीटर। आज तक जो आप बोर्ड पे नॉर्मली दिखते थे, जो डब्बे डब्बे से बनाते थे, अब आपको यहां पर फिजिकली देखने को मिल रहा होगा। मजे आ रहे कि नहीं आ रहे, है ना? चले सो बच्चों, अब हम बढ़ेंगे अपने एक्सपेरिमेंट नंबर 4 की तरफ, यानी इसी पोटेंशियोमीटर की हेल्प से हम एक सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस निकालेंगे। उसमें बहुत ज्यादा चेंजेस तो नहीं है अपरेटस में, जो चेंजेस है वो अभी आपको पता चल जाएगा। तो बच्चा पार्टी, ये आपका जो फोर्थ एक्सपेरिमेंट का मटेरियल है ये आ चुका है, यानी कि अब हमें इंटरनल रेजिस्टेंस निकालना होगा एक सेल का। अब हमें दो सेल्स की जरूरत नहीं, अभी एक सेल से ही काम चल जाएगा हमारा। उसके बाद जितना भी सामान है वो सेम है, लाइक बस एक चीज है, वहां पर टू वे की लग रहा था, यहां पर दो वन वे की चाहिए होंगे, बाकी सारा सामान सेम है जो हमने थर्ड एक्सपेरिमेंट में देखा। I hope आपको अच्छा लगा होगा ये सब देखकर, आपको फील आ रही होगी कि मतलब अब हम फिजिक्स की क्लास में और मजे कर रहे होंगे। अब जो हम थियरी है हमारी उस पे और दिमाग खुल रहा होगा जब हम एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर रहे होंगे। आपको कैसा लग रहा है आप नीचे कमेंट बॉक्स में भी जरूर बताते रहिएगा मुझे, क्योंकि ये तो मतलब सरप्राइज तो मेरे लिए तो बहुत बड़ा है, आप बताइएगा आपके लिए कितना बड़ा है, है ना। तो चलिए बच्चों बढ़ते हैं अपने फिफ्थ एक्सपेरिमेंट की तरफ। अब आपको पता है कि गैल्वेनोमीटर का कॉन्सेप्ट आएगा चैप्टर 4 में। तो अब हमें क्या करना है, एक तो हमें गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस निकालना है बाय हाफ डिफ्लेक्शन मेथड, ठीक है ना। उसके बाद हमें इसी गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कन्वर्ट करना है और उसके बाद हमें इसी गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर में कन्वर्ट करना है। चलिए बच्चों गैल्वेनोमीटर को, गैल्वेनोमीटर को हम ले लेते हैं और उसका रेजिस्टेंस निकालते हैं। तो इसके लिए क्या-क्या चाहिए होगा अभी आपको पता चल जाएगा। सो बच्चे पार्टी, फिफ्थ एक्सपेरिमेंट का सामान आ चुका है। अब हमें बेसिकली गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस निकालना है हाफ डिफ्लेक्शन मेथड से। कैसे निकलेगा वो डिटेल वीडियो आएगी, उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। बट उसके लिए क्या-क्या सामान की जरूरत है वो देखो। आपको पता है वोल्टमीटर पता कर चुका, फटाफट इसको साइड में रखते हैं, ठीक है। इसमें कोई नई चीज की जरूरत नहीं है, जो पुरानी चीजें है बस वही गैल्वेनोमीटर, ठीक है ना, क्योंकि भाई गैल्वेनोमीटर का ही रेजिस्टेंस निकाल रहे तो चाहिए। फिर उसके बाद एमीटर, और ये जो देख रहे हो ये 0 से 3 एम्पेयर और वो 0 से 3 वोल्ट का, ए, ए, वोल्टेज और एमीटर है, वोल्टमीटर और एमीटर है। कनेक्टिंग वायर्स एज यूजुअल सब जगह चाहिए होती है। सैंड पेपर चाहिए ही चाहिए। उसके बाद आपका मीटर स्केल ये भी चाहिए। उसके बाद आपकी वन वे कीज ये भी चाहिए अपने को।
बैटरी एलिमिनेटर, राइट, ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। रियोस्टैट, ये भी चाहिए। और, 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 और दो रेजिस्टेंस बॉक्सेस चाहिए, एक स्मॉल रेंज का और एक बड़े रेंज का, लगभग एक 10,000 ओम के आसपास का और एक आपका 200 ओम के आसपास का, ठीक है ना। तो ये चाहिए था अपने फिफ्थ एक्सपेरिमेंट में। आइए बढ़ते हैं सिक्स्थ एक्सपेरिमेंट की तरफ, जहां हमें कन्वर्ट करना है गैल्वेनोमीटर को एमीटर में। तो बच्चों सिक्स्थ एक्सपेरिमेंट जो है हमारा वो है आपका गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कन्वर्ट करने का। जो अभी आपने पढ़ा, जो अभी आपको फिफ्थ एक्सपेरिमेंट में एपरेटस दिखाया, बस उसमें से सिर्फ ये वोल्ट मीटर को एक्सक्लूड कर दो, बाकी सब चीज जो है इसमें यूज होने वाली है। और इसके बाद जो सेवेंथ एक्सपेरिमेंट है, यानी कि to convert galvanometer into voltmeter, to convert galvanometer into voltmeter, उसके लिए आपको यहां से एमीटर को एक्सक्लूड कर दो, वोल्ट मीटर लगा दो, बाकी जितना भी ये सारा सामान है ये सब चाहिए, राइट बच्चों। ये सब आपके सामने आ गया। ये वाला सामान करने में, मतलब इकट्ठा करने में थोड़ा सा समय लग गया, ठीक है। तो अब हमें ये आठवां एक्सपेरिमेंट है हमारा, to find the frequency of AC mains with the help of sonometer. Seventh chapter में आप पढ़ोगे फ्रीक्वेंसी ऑफ एसी मेंस। इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए? अवेटेड इंस्ट्रूमेंट, सोनोमीटर, ठीक है ना। सोनोमीटर में यहां पर अगर आप देखोगे तो पुली भी लगी होती है, ठीक है ना, वो हम कर रहे होंगे। उसके बाद रबर पैड चाहिए, कैसे काम करेंगे ये तो बताऊंगा ही मैं, ठीक है ना। ये आपका वेजेस चाहिए, ठीक है ना। उसके बाद ये आधे किलो के वेट्स चाहिए, बहुत सारे हैंगर, बहुत भारी वेट्स है, ठीक है ना, ये सारे लटक रहे होंगे वहां पर, बहुत भारी है सच में, ठीक है। और अब फाइनली, फाइनली खुलने वाला है हमारा सूटकेस, मिस्ट्री बॉक्स, और इसमें है हमारे 8 ट्यूनिंग फॉर्क्स। हाँ, ये सब हम कर रहे होंगे, ठीक है, तो मजे आएंगे। और इसी के साथ यार ये जो आपके ट्वेल्थ के एक्सपेरिमेंट्स का सामान था आपको दिखा दिया, सो that आपको ये यकीन हो जाए कि सब है अपने पास और करने के लिए बहुत ज्यादा समय नहीं लेंगे। बहुत जल्दी आपके पास इसकी डिटेल डिटेल वीडियोस आ रही होंगी। बच्चा party, stay tuned for this, support करिए वीडियो को, शेयर करिए, और ये सरप्राइज आपको कैसा लगा ये जरूर बताइएगा। I hope आपको अच्छा लगा होगा। तब तक के लिए guys all the very best, bye all बच्चों, एंड यस, जय हिंद।